नमस्कार जहिन मंदे मत्रम आप देख रहे हैं आयमन भी नियूज हम चर्चा कर रहे हैं सूरजपूर की सूरजपूर में जो घट्टा को अंजाम दे है कुल्दीप साहू जिसके तार कांग्रेस से जुड़े हुए हैं कांग्रेस्यों ने लगातार इस बासे इनकार किया ले सेलने लगातार ऐसी तस्वीरे जारी किये जिसमें कांग्रेस के नेता दिवेंद्यादा जो फिलाल जेल में बंद है उनके साथ भी कुल्दीप साहू और सभी अरोप्यों की फोटो देखी जा सकती है यह सब फोटो सूसल मेडिया में जारी हो रहा है जंकारों का कहा जाए तो कांग्रेस के लोग ही यह फोटो गोप्री रूप से भाजपा तक पहुचा रहे हैं क्योंकि कुल्दीप साहू से स्थानी कांग्रेसी भी नराज थे कुल्दीप साहू क्रिमनल था कबार के धंदे में रहते हैं कई अपरादों को अंजाम दे चुका था जिससे इस्था बास से नराज है और वो लगतार वो लगताओं तक जनकारी पेज़रा है कि कुल दिप साहू को लाट विरों के बाउदी कुल दिप साहू और अन्य सांथियों को कांगरेस में सकरी रखने के लिए हाई ये प्रोच का उपयोग किया जाता था जबकि इस्थानी कांगरेस भी कुल दिप साहू और उसकी क्रिमिनल दोस्त लगतार कांगरेस के कारियों में सालिप्त रहते हैं कुल मिलाकर जब कांगरेस ने इस हत्या को लेकर हंगामा किया प्रदिस में सवाल खड़ा किया उस समय कांगरेस के बड़े नेताओं को ही पता नहीं था कि कुल दिप साहू उनके ही पार्टी का कारे करता है, उनके ही पार्टी का खास कारे करता है, बात यहीं खतम नहीं होती, भाजपा IT सेल ने लगातार कुल दिप साहू रिंकु चाओरी की फोटो को सोचल मेडिया में उच्छाला है और इनके सारे भेथ खोले हैं, ये कांगरेस से इनका कैसा बंद है कुल्डिप साहू के Facebook एकांड में कांग्रेसी नेताओं की भीड लगी हुई है कांग्रेसी नेताओं की जन्म दिन पर कुल्डिप बधाई देता ना जारा रहा है ऐसे कई पोस्ट हैं अगर कांग्रेस से उसका चुकाव नहीं था भर जिंदा पर्टी की नेताओं को बधाई क्यों नहीं दे रहा है वो लगततार कंग्रेसी के नेताओं को भी बधाई देता ना जा रहा है कांग्रेस भी अब लुके छुपे ढंक से इस बात को स्विकार रही है कुल्डिप साहू उनका सदस्य था किसी ना किसी रूप में क्योंकि इस्थानी कंग्रेसियों कांगरेसियों ने भी दवे जमान कुंदीफ साहू के मिसें में बोलना सुरू कर दिया है